Hello friends, welcome to my channel. Today we are going to start standard tenth Maths two chapter number five Coordinate Geometry, and our today's topic is most important question two marks. आज हम बोर्ड एग्जाम में distance formula पे बेस टू मार्क्स के क्वेश्चन एक्सप्लेन करेंगे। तो चलिए देखते हैं हमें क्या गिवन है। क्वेश्चन नंबर वन में हमें फाइंड करना है distance between the point R zero minus three and S zero five by two. हमें distance between the point R and S find करना है। तो सॉल्यूशन में हमने लिया suppose the coordinate of point R x one y one. जो हमारा पॉइंट are है उसके कोऑर्डिनेट को हमने एक्स वन और वाई वन कंसिडर किया और कोऑर्डिनेट ऑफ पॉइंट एस को हमने एक्स टू और वाई टू कंसिडर किया है। तो बताइए एक्स वन का वैल्यू क्या है और वाई वन का वैल्यू क्या है। एक्स वन का वैल्यू है हमारा जीरो, वाई वन का value minus three, x two का वैल्यू जीरो और वाई टू का वैल्यू फाइव बाय टू। हम यहाँ distance formula apply करेंगे। By distance formula R S is equal to under root x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square. Root का sign as it is, x two का वैल्यू है जीरो, माइनस का साइन, एक्स वन का value zero, bracket complete whole square plus y two का value five by two minus का साइन, वाई वन का value minus three bracket complete whole square. Root का sign as it is, zero minus zero zero, square as it is plus five by two, ये minus into minus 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 हो गया plus three as it is, ये हमने ब्रैकेट में लिया और ब्रैकेट के बाहर स्क्वायर, जीरो चला जाएगा। रूट का साइन यहाँ देखिए थ्री है, थ्री के नीचे हमने वन लिया और क्रॉस मल्टीप्लाई किया, फाइव वन जा फाइव प्लस थ्री टू जा सिक्स और डिवाइड में टू वन जा टू, ब्रैकेट में और ब्रैकेट का स्क्वायर, रूट का sign as it is, five और सिक्स को प्लस किया तो इलेवन डिवाइड बाय टू, ये ब्रैकेट में ब्रैकेट का स्क्वायर, रूट और स्क्वायर एक दूसरे का अपोजिट है, कैंसिल हुआ, रिमेनिंग इलेवन बाय टू। ये हमारा डिस्टेंस आर एस है। Therefore distance between point R and S is eleven by two. हमारा पॉइंट are और एस का डिस्टेंस है eleven by two. Okay, thank you.